नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा, इस विडियो में हम डिस्कस करेंगे कि लूबिस्टार CMC Eye Drop का उपयोग किन कंडिशन्स में किया जाता है, लूबिस्टार CMC Eye Drop को आखों में कैसे डालना चाहिए और लूबिस्टार CMC Eye Drop की वज़े से क्या side effects हो सकते हैं, और यह भी डिस्कस करेंगे कि लूबिस्टार CMC Eye Drop को आखों में डालते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए, लूबिस्टार CMC Eye Drop का उप्योग आखों में सुखापन यानी आखों की जाइनेस को ठीक करने के लिए लूबिस्टार CMC Eye Drop का उप्योग किया जाता है, इसके अलावा आखों में कोई चोट लगने पर या आखों में कोई infection होने पर भी डॉक्टर लूबिस्टार CMC Eye Drop को लूबिस्टार CMC Eye Drop में artificial आसू होते हैं, जो हमारी आखों में नमी को बनाए रखते हैं और आखों में infection को होने से रोकते हैं, आखों की लेसिक surgery या cataract surgery होने के बाद भी डॉक्टर आखों में सुखापन और infection को रोकने के लिए लूबिस्टार CMC Eye Drop को डालने की सला दे सकत आखों में सुखापन होने पर आखों में जलन होना, आखों में दर्ध होना, आखों का लाल होना, आखों की दृष्टी धुंदरी पढ़ जाना, आखों में भारीपन महसूस होना, आखों में किरकिरी महसूस होना, थोड़ा सा काम करने पर ही आखों में ठकान होना, पढ़ इफेक्स की बात करे तो वैसे तो ल्यूबिस्टार CMC Eye Drop की वज़ा से अभी तक कोई serious side effects नोटिस नहीं किये गए हैं। लेकिन ल्यूबिस्टार CMC Eye Drop को आखों में डालने के बाद आखों की दृष्टी कुछ समय के लिए धुंदली हो सकती है। यदि किसी व्यक्ति को ल्यूबिस्टार CMC Eye Drop को आखों में डालने के बाद आखों में जलन, खुजली और आखों में लालपन की समस्या ज्यादा होती है या लगातार बनी रहती है। तो ऐसी स्थिती में आपको डॉक्तर से परामर्श लेना चाहिए, क्योंकि आपका डॉक्तर ल्यूबिस्टार CMC Eye Drop को बंद करने की सलाह दे सकता है। अब हम डिसकस करेंगे कि ल्यूबिस्टार CMC Eye Drop को कितनी बार आखों में डालना रेक्मेंडेड होता है। ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्तर ल्यूबिस्टार CMC Eye Drop को दिन में तीन से लेकर चार बार आखों में डालने की सलाह देते हैं। लेकिन ल्यूबिस्टार CMC Eye Drop की डोज उम्र और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको ल्यूबिस्टार CMC Eye Drop को आखों में डालने से पहले डॉक्तर से परामर्ष लेना चाहिए। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे कि ल्यूबिस्टार CMC Eye Drop को आखों में डालते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। ल्यूबिस्टार CMC Eye Drop को आखों में डालने के बाद ल्यूबिस्टार CMC Eye Drop के धक्कन को तुरंत ही बंद कर देना चाहिए। और ल्यूबिस्टार CMC Eye Drop की बोटल की चोच को कभी भी उंगली या हाथ से नहीं चुना चाहिए। क्योंकि ऐसा करने की वज़ा से आखों में इंफेक्शन हो सकता है। ल्यूबिस्टार CMC Eye Drop प्रेगनेंट महिलाओं और गर्ब में पल रहे बच्चे को कोई नुकसान नहीं पहुचाती है। और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए भी ल्यूबिस्टार CMC Eye Drop का उप्योग करना सुरक्षित है। इसलिए जरुरत पढ़ने पर डॉक्तर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को ल्यूबिस्टार CMC Eye Drop को आखों में डालने की सला दे सकते हैं। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और अगर आपका ल्यूबिस्टार CMC Eye Drop से संबंधित कोई प्रश्ण है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं।